तो आज बिहार में 30 चरण का बततान है 15 जिलों के 78 सीटों के लिप से कुछी दिर बाद वोटिंग शुरू हो जाएगी बदेपूरा से राजेश कुमार हमारे साथ हैं राजेश आरजेडी सीट से पिछले दो चुनावों में जीत हासिल कर चुकी है इस बार बीजेपी की जगे यहां से जेडीव ने अपना उमीदवार उतारा है तो क्या कुछ समी करण बदलने की उमीद है देखे अगर मैं पूरे मधिपुरा जिले की बात करूँ तो 2015 के चुनावों में जेडीव और जेडी साथ में लड़े थे तो वो भी चुनावों में अगर मधिपुरा सीट की बात करो, मधिपुरा सदर की बात करो तो यहां से पपु यादव भी चुनावों लड़ रहे है साथ ही बीपी मंडल जो की मंडल कमिशन के चेर्मेन हुआ करते थे पुर्व मुख्यमंतरी थे बिहार के उनके पोते को निखिल मंडल को जेडी उन्हें यहां से चुनावी मैदान में उता रहा है वहीं आर जेडी से प्रोफेशे चंद सेखर जो पिछले दो बार से विधायक रहे हैं 2010 में जब नितीश कुमार का लहर था उस बार भी चंद शेखर जीत गया 2015 में जेडी उ आर जेडी जब चुनाव लड़ रहे थे साथ में तब ही वो चुनाव जीते थे तो यहां पर मुकाबला काफि दिल्चस्फ है काफि कौन जीतेगा यह कहना बहुत मुस्किल है पपू यादों ने चुनावी रण में उतर कर यहां जो पूरा मुकाबला उसको दिल्चस्फ बनाया अर्चनाव तो देखना होगा क्या वाकर यह मुकाबला कुछ बदल पाता है समीकरन तस्वीरे कुछ बदल पाती है मदेपूरा सीट की फिलाल एक ब्रेक का वक्त है ब्रेक के बाद भी बिहार चुनाव पावन हमारी स्पेशल कवरिज लगातार जारी है